सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे और मैं हूं आपके साथ प्रीति। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। बच्चों के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए एनसीईआरटी स्कूल पाठ्यक्रम में होगा आधा। Rajya Sabha TV के साथ विशेष बातचीत में मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा, संशोधित पाठ्यक्रम 2019 से होगा लागू। जनता के पैसे की लूट बर्दाश्त नहीं करेगी सरकार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वित्तीय अनियमितता करने वालों को दी सख्त कार्रवाई की चेतावनी। दिल्ली में ग्लोबल बिजनेस सम्मेलन में प्रधानमंत्री ने कहा, कुछ साल पहले तक कमजोर अर्थव्यवस्था वाला भारत आज दुनिया के आर्थिक विकास का बना इंजन। राज्यसभा के लिए 16 राज्यों से अट्ठावन नए सदस्यों का 23 मार्च को होगा चुनाव। ऊपरी सदन में उत्तर प्रदेश से चुने जाएंगे 10 सदस्य, महाराष्ट्र और बिहार से 6-6 सदस्यों का होगा निर्वाचन। तुर्कमेनिस्तान से भारत आने वाली तापी पाइपलाइन के अफगानिस्तान खंड पर काम शुरू। 1840 किलोमीटर गैस पाइपलाइन के 2020 तक पूरा होने की उम्मीद। और भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच तीसरा और निर्णायक टी ट्वेंटी मैच आज केपटाउन में रात साढ़े नौ बजे से मुकाबला। टी ट्वेंटी में विराट कोहली 2000 रन बनाने से महज 20 रन दूर। दूसरे मैच में स्पिनर की नाकामी के मद्देनजर गेंदबाजी में बदलाव मुमकिन। स्कूली छात्रों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के कुछ ही दिनों बाद केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने Rajya Sabha TV के खास कार्यक्रम द पल्स में एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि एनसीईआरटी के मौजूदा पाठ्यक्रम को घटाकर आधा कर दिया जाएगा ताकि स्कूली बच्चों को दूसरी गतिविधियों के लिए ज्यादा समय मिल सके। नया सिलेबस 2019-20 के शैक्षणिक सत्र से लागू होगा।
I am asking teachers who are teaching what portion should be mandatory and what portion should not be there. What can we, we want to halve the portion, then only we will get opportunity to introduce physical education, value education, life skill education and experiential learning. So all these things can come only there. That will create a good human being out of the system and students will be more interested. Yes, we, because of the half syllabus, they can actually do from next year, means we are starting now. Ha, but not next academic, 18, 19, on, from 1920.
Rajya Sabha TV के कार्यक्रम द पल्स में प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि नो डिटेंशन पॉलिसी को समाप्त किए जाने के साथ ही पांचवी और आठवीं क्लास में एक तरह के मिनी बोर्ड एग्जाम की शुरुआत भी की जाएगी।
Learning outcomes are mandatory, that is the new accountability system, the teachers training, the 10th board exam and the exam at 5th and 8th. All these things will improve the quality of education at school level, and also we have taken many steps to improve the quality in higher education.
केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने ये भी कहा कि बड़े पैमाने पर 15 लाख शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के अभियान से बच्चों के सीखने के परिणामों में भी सुधार होगा।
After the right to education, they were given, uh, time up to 15th, but that only 5 lakh teachers did the education. Now 15 lakh were still untrained. This time we have launched it a massive course, online course, offline course, and more than 14 lakh teachers have registered themselves and are studying, and we are assessing them every weekly basis. So teachers training is another component.
केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर के साथ ये पूरा इंटरव्यू आप Rajya Sabha TV के खास कार्यक्रम द पल्स में रविवार रात 8 बजे देख सकते हैं। खबरों में आगे बढ़ेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्थिक विषयों से संबंधित अनियमितताओं के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की चेतावनी दी है। दिल्ली में कल चौथे ग्लोबल बिजनेस समिट को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि जनता के पैसे की लूट बर्दाश्त नहीं की जाएगी और सरकार वित्तीय अनियमितताओं के मामले में कड़ी कार्रवाई करेगी। उन्होंने कहा कि वित्तीय संस्थानों के प्रबंधन, ऑडिटरों और नियामकों को अपना काम पूरे समर्पण से करना चाहिए। दो दिन के ग्लोबल बिजनेस समिट की कल शुरुआत हुई थी। वित्त मंत्री अरुण जेटली आज सम्मेलन को संबोधित करेंगे।
एक अपील मैं ये भी करना चाहता हूं कि विभिन्न फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में नियम और नियत यानी एथिक्स बनाए रखने का दायित्व जिन्हें दिया गया है वो पूरी निष्ठा से अपना कर्तव्य निभाएं। विशेषकर जिन्हें निगरानी और मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। मैं स्पष्ट करना चाहूंगा कि ये सरकार आर्थिक विषयों से संबंधित अनियमितताओं के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई कर रही है, करती रहेगी और करेगी। जनता के पैसे का अनियमित अर्जन इस सिस्टम को स्वीकार नहीं होगा।
प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि पिछले तीन चार साल में भारत ने अपने साथ ही पूरी दुनिया के आर्थिक विकास को मजबूती दी है। उन्होंने कहा कि आज भारत महँगाई दर, चालू खाता घाटा, वित्तीय घाटा, जीडीपी ग्रोथ, ब्याज दर, एफडीआई आमद सभी में बेहतर प्रदर्शन कर रहा है।
जो भारत का विकास पूरे विश्व के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। पिछले तीन चार वर्षों में भारत ने अपने साथ ही पूरी दुनिया की इकोनॉमिक ग्रोथ को मजबूती दी है। वर्ल्ड जीडीपी में अगर हम नॉमिनल टर्म में डेटा को देखें तो बड़े रोचक तथ्य सामने आ रहे हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ के आंकड़ों के अनुसार 2013 के अंत में भारत का वर्ल्ड जीडीपी में नॉमिनल टर्म में कंट्रीब्यूशन 2.4 परसेंट था। हमारी सरकार के लगभग चार वर्षों में ये बढ़कर 3.1 परसेंट हो गया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो को साफ कह दिया है कि भारत की संप्रभुता को चुनौती देने वालों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दिल्ली में कल कनाडा के प्रधानमंत्री से मुलाकात में नरेंद्र मोदी ने कनाडा में खालिस्तान के समर्थन में चल रही गतिविधियों के मद्देनजर ये बात कही। उन्होंने कहा कि भारत और कनाडा दोनों को इस पर काम करना होगा। शिखर वार्ता के बाद प्रधानमंत्री ने कहा कि दोनों देशों के बीच सहयोग के प्रचुर अवसर हैं, लेकिन उनका भरपूर इस्तेमाल करना होगा। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो का आज दिल्ली में यंग चेंज मेकर्स कॉन्क्लेव को संबोधित करने का कार्यक्रम है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के साथ हुई शिखर वार्ता में कनाडा में शरण लिए खालिस्तान समर्थकों के मामले को उठाया।
रूप देने के लिए हमने अपने वार्ता में यह भी है।
उन्होंने साफ कहा कि कनाडा सरकार को इस पर नियंत्रण करना होगा।
आतंकवाद और उग्रवाद भारत और कनाडा जैसे लोकतांत्रिक बहुलवादी समाजों के लिए खतरा है। इन ताकतों का मुकाबला करने के लिए हमारा साथ आना महत्वपूर्ण है। संप्रदाय का राजनीतिक उद्देश्य के लिए दुरुपयोग करने वालों और बंटवारे की खाई खोदने वालों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। हमारे देशों की संप्रभुता, एकता और अखंडता को चुनौती देने वालों को भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता।
कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो का जोर दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग और दोनों देशों की जनसंख्या की विविधता पर केंद्रित था।
Is the joint declaration.
As Canada looks to diversify its own And looks for new opportunities to do business beyond its borders, India is a natural partner and a trusted friend for commercial cooperation. To this effect, Prime Minister Modi and I welcomed the conclusion of and progress on cooperation agreements in areas such as civil nuclear science and technology, information technology, automotive sector cooperation, intellectual property, smart cities, and customs enforcement.
शिखर वार्ता के बाद दोनों देशों के बीच छह समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। इन समझौतों में तकनीक, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऊर्जा में सहयोग के अवसरों की तलाश, पेटेंट, उच्च शिक्षा, परमाणु ऊर्जा और खेल में सहयोग से संबंधित मामले शामिल हैं। कनाडा के प्रधानमंत्री आठ दिनों की यात्रा पर भारत में हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शिखर वार्ता से पहले उन्होंने अमृतसर, मुंबई, अहमदाबाद, आगरा और दिल्ली में पर्यटन स्थलों का भ्रमण किया। शुक्रवार को राष्ट्रपति भवन में उनका स्वागत किया गया और बाद में उन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर दोनों देशों के संबंधों में प्रगति से अवगत कराया। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से भी मुलाकात की और आपसी भागीदारी बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की।
दोनों प्रधानमंत्रियों ने आतंकवाद के मसले पर गहन चर्चा की और तय यह हुआ कि दोनों देश इस पर कार्य योजना बनाने के लिए और एक राय बनाने के लिए काम करेंगे। दोनों देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार इस काम में शामिल होंगे। राज्यसभा टेलीविजन के लिए कैमरा पर्सन प्रशांतों के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव का दौरा करने वाले हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दमन और दीव में कई योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। प्रधानमंत्री यहां एक हजार करोड़ की परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। वो कई सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों को प्रमाण पत्र भी प्रदान करेंगे और साथ ही एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज चेन्नई का भी दौरा करेंगे। तमिलनाडु में दोपहिया वाहन खरीदने के लिए कामकाजी महिलाओं को 50 प्रतिशत सब्सिडी देने की एआईएडीएमके सरकार के महत्वाकांक्षी योजना के शुभारंभ के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। पूर्व मुख्यमंत्री जे जयललिता की महत्वाकांक्षी अम्मा दोपहिया योजना की शुरुआत आज उनकी जयंती पर की जा रही है। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव से पहले राज्य का सियासी पारा बढ़ता जा रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आज से तीन दिन के कर्नाटक दौरे पर जा रहे हैं। दौरे के पहले दिन राहुल गांधी बेलगाम जिले के अथानी में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद वो बीजापुर जिले के तिकोटा में स्त्री शक्ति समावेश कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। साथ ही उस जिले में दो अन्य कार्यक्रमों में भी शामिल होंगे। तीन दिन के दौरे के दौरान राहुल बगलकोट और धारवाड़ जिलों में भी जाएंगे, जहां वो अलग अलग समूहों से मुलाकात करेंगे और सार्वजनिक सभाओं को संबोधित करेंगे।
चुनाव आयोग ने 16 राज्यों से अट्ठावन राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। इन सीटों का प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्यों का कार्यकाल इस साल अप्रैल मई में खत्म हो रहा है। तेईस मार्च को अट्ठावन नए राज्यसभा सदस्यों का चुनाव होगा। इसके अलावा केरल से राज्यसभा की एक सीट के लिए उपचुनाव भी होगा। ये सीट वीरेंद्र कुमार के इस्तीफे के कारण खाली हुई थी। जिन अट्ठावन सीटों के लिए चुनाव होने हैं, उनमें सबसे ज्यादा दस उत्तर प्रदेश से, महाराष्ट्र और बिहार से छह छह, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल से पांच पांच, इसके अलावा गुजरात और कर्नाटक से चार चार सीटें हैं। राजस्थान, ओडिशा, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से तीन तीन सीटें हैं। झारखंड से दो, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़ से एक एक सीट है। चुनाव की अधिसूचना पांच मार्च को जारी की जाएगी। नामांकन पत्र भरने की आखिरी तारीख बारह मार्च होगी और नामांकन पत्रों की जांच का काम तेरह मार्च को किया जाएगा। पंद्रह मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। मतदान तेईस मार्च को नौ बजे से चार बजे तक होगा। वहीं मतों की गिनती उसी दिन पांच बजे से होगी। चुनाव प्रक्रिया 26 मार्च तक पूरी की जानी है। निर्वाचन आयोग केरल से राज्यसभा की एक सीट के लिए उपचुनाव भी इसी दिन कराएगा। और अब पूर्वोत्तर राज्यों में विधानसभा चुनाव से जुड़ी अहम खबरें। मेघालय विधानसभा चुनाव प्रचार के लिए अब बहुत कम वक्त बचा है। राजनीतिक दलों ने चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक दी है। राज्य में 27 फरवरी को विधानसभा की उनसठ सीटों पर चुनाव होना है। मैदान में कुल तीन सौ बहत्तर उम्मीदवार हैं। सत्ताधारी कांग्रेस यहां सभी सीटों पर चुनाव लड़ रही है, जबकि राज्य में बीजेपी ने सैंतालीस सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। मेघालय यानी बादलों का घर, उत्तर पूर्व के इस छोटे से राज्य को कुदरत ने असीम खूबसूरती से नवाजा है। पर्यटकों के लिए मेघालय में देखने के लिए एक से एक बेहतरीन जगह है, लेकिन पर्यटन को बढ़ावा नहीं मिलने की वजह से ये फल फूल नहीं पाई। इस बार चुनाव में सभी राजनीतिक दल पर्यटन पर जोर देने की बात कर रहे हैं।
उत्तर पूर्व का स्वर्ग कहा जाने वाला राज्य और पहाड़ों पर बसा राज्य मेघालय। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता देश विदेश से आने वाले सैलानियों को अपनी तरफ खींचती रही है, लेकिन पर्यटन के मामले में पीछे रह जाने की वजह से ये राज्य शीर्ष पर नहीं पहुंच पाया। केंद्र सरकार का कहना है कि मेघालय में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए हर संभव मदद दी जा रही है।
See, I guess that is where I'm bringing in tourism, because tourism has the biggest multiplier effect. It can employ people at all levels, illiterate people, semi-literate, graduates, uh, postgraduates. Everybody can be employed in the hospitality industry, and the people here are amazing, uh, would be amazing in the hospitality industry. So that will be the biggest uh, uh, multiplier.
समुद्र तल से करीब 1500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित मेघालय में कई पर्यटन स्थल हैं, जिसमें एलिफेंटा फॉल, शिलोंग की पर्वत चोटी और राजधानी से 60 किलोमीटर दूर स्थित सबसे अधिक बारिश वाला क्षेत्र चेरापूंजी और मौसिनराम भी शामिल है। शिलोंग की वास्तुकला और खानपान पर ब्रिटिश झलक देखने को मिलती है, लेकिन पर्यटन व्यवसाय से जुड़े लोग सरकार पर इस क्षेत्र की अनदेखी का आरोप लगा रहे हैं। सैलानियों के आंकड़ों की बातें करें तो साल 2006 में जहां 4 लाख पर्यटक मेघालय पहुंचे थे, तो 2017 में तादाद बढ़कर महज आठ लाख चालीस हजार तक ही पहुंची। इन 10 वर्षों में विदेशी पर्यटकों की संख्या भी 4000 से बढ़कर साढ़े आठ हजार तक बढ़ी। इसलिए इस बार के चुनाव में पर्यटन उद्योग का मुद्दा सभी राजनीतिक दलों के एजेंडे में शामिल है।
Yeah, so many things which uh, the Congress uh, government here we have done for the state. Even the infrastructure, even the road, all this connectivity and other party, yes, they, they just claim. But actually, it's all the Congress party who have been uh, doing yet.
We are trying to bring about a change in the state as the state has been ruled for so long by the Congress government. So the main issue here is to bring about changes in the state by tackling out uh, different issues regarding different sectors of the economy, like uh, it can be education, health sector, road connectivity, and the youth, and so on and so forth. So these were the issues mainly to provide a change for the people of the state.
कोयला खनन के बंद होने के बाद से स्थानीय लोग पर्यटन के सहारे ही रोजी रोटी कमाने की कोशिश में लगे हैं। ऐसे में ये एक अहम चुनावी मुद्दा बन गया है।
उत्तर पूर्व का स्वर्ग कहे जाने वाले मेघालय में सरकारों ने पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए अधिक कोशिशें नहीं की, लेकिन इस बार कोयला खनन बंद होने के बाद से ये एक बड़ा चुनावी मुद्दा बन गया है। यहाँ के लोगों का मानना है कि अगर इस उद्योग को बढ़ावा दिया जाए, सरकारी सहायता मिले, तो ये न केवल अपनी रोजगार की जरूरतों को पूरा कर सकता है, बल्कि साथ ही साथ देश की अर्थव्यवस्था में भी सकारात्मक सहयोग कर सकता है। शिलोंग से कैमरामैन सरोज के साथ रविंद्र सिंह शोरान, Rajya Sabha TV.
वहीं नागालैंड में भी चुनाव प्रचार जोरों पर है। यहां 27 फरवरी को 60 में से उनसठ सीटों पर मतदान होगा। अंगामी सीट से एनडीपीपी के प्रमुख नेफ्यू रियो निर्विरोध निर्वाचित हो चुके हैं। बीजेपी ने इस बार एनडीपीपी से गठबंधन किया है। बीजेपी 20 और एनडीपीपी 40 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। सत्ताधारी नगा पीपल्स फ्रंट अकेले चुनाव लड़ रही है और उसने अट्ठावन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। कांग्रेस ने 18 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं।
मुख्य सचिव से बदसलूकी के मामले में दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने शुक्रवार को कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह से मुलाकात की और दिल्ली सरकार के कामकाज के तरीकों की शिकायत की। जितेंद्र सिंह इस मामले पर उचित कदम उठाने का भरोसा दिलाया है। वहीं दिल्ली पुलिस ने मुख्य सचिव मामले में मुख्यमंत्री आवास जाकर सीसीटीवी फुटेज जुटाए हैं। इधर मुख्यमंत्री केजरीवाल ने उपराज्यपाल अनिल बैजल से मुलाकात की।
दिल्ली में मुख्य सचिव अंशु प्रकाश के साथ बदसलूकी का मामला अभी भी सुर्खियों में है। दिल्ली सरकार के आईएएस और प्रशासनिक अधिकारियों ने शुक्रवार को केंद्रीय कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह से मुलाकात की। अधिकारियों ने दिल्ली सरकार के कामकाज के तरीकों को लेकर विरोध दर्ज किया। जितेंद्र सिंह ने कहा कि अधिकारियों के लिए काम का माहौल बनाना कार्मिक विभाग का काम है। डीओपीटी के अधिकारी इस मामले को देख रहे हैं और जरूरी कदम उठाए जाएंगे।
और उनका कुछ ये भी कहना था कि उन्हें कुछ दिक्कतें हैं कामकाज अपना निभाने में, अपनी जिम्मेदारी निभाने में दिल्ली प्रशासन में, जहां वो इस समय काम कर रहे हैं। हमने उनकी सारी बातों का संज्ञान लेकर के उनसे ये कहा है कि ये जो भी इनपुट्स उनसे उपलब्ध हुई हैं, ये संबंधित स्तर पर रख दी जाएंगी।
दिल्ली सरकार के अधिकारियों का प्रतिनिधिमंडल गृह मंत्रालय भी पहुंचा और मामले में शिकायत दर्ज कराई है।
इसलिए हम आए थे, बताया उनको, उन्होंने सुना है और कहा है कि हम इस बारे में करेंगे कार्रवाई और पुलिस को भी बोल दिए, बोल देंगे कि वो जुडिशियस वे में काम करे।
दूसरी तरफ दिल्ली पुलिस ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर से सीसीटीवी फुटेज अपने कब्जे में ले लिया है और वीडियो के जरिए मामले की पड़ताल की जा रही है।
बाहर 21 कैमरे लगे हुए हैं, जिसमें ड्राइंग रूम के बाहर भी कवरेज है और कॉरिडोर में भी कवरेज है, और उन कैमरों की हेल्प से हम ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि इंसिडेंट के पहले और उसके बाद लोगों की मूवमेंट कैसे रही।
आम आदमी पार्टी ने दिल्ली पुलिस के जांच के तरीके पर सवाल भी उठाया है।
उनके यहां पुलिस बल भेजकर और दादागिरी दिखाने की जो एक कोशिश की गई है, इस कार्रवाई के खिलाफ कल पूरे देश के जिला मुख्यालय पर और राज्य मुख्यालय पर आम आदमी पार्टी का जबरदस्त विरोध और प्रदर्शन होगा।
हम अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों के खिलाफ इल्जाम जरूर लगाते हैं, मगर भाषा के स्तर को कभी भी नहीं गिराते। मगर आज जिस प्रकार के भाषा के स्तर को गिराने का प्रयास आम आदमी पार्टी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया है, ये निंदनीय है।
दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी अंशु प्रकाश का आरोप है कि 19 फरवरी को मुख्यमंत्री आवास पर उनके साथ आम आदमी पार्टी के विधायकों ने बदसलूकी की। अंशु प्रकाश का कहना है कि जिस वक्त उनके साथ धक्का मुक्की की गई तब मुख्यमंत्री खुद मौके पर मौजूद थे। इस घटना के विरोध में दिल्ली के अधिकारी सरकारी बैठकों का बहिष्कार कर रहे हैं और मुख्यमंत्री से माफी की मांग कर रहे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
मुख्य सचिव के साथ मारपीट के मामले में न्यायिक हिरासत में भेजे गए आम आदमी पार्टी के दोनों विधायक अमानतुल्लाह खान और प्रकाश जरवाल की जमानत याचिका खारिज हो गई है। अदालत ने इस मामले में गिरफ्तार आप विधायकों अमानतुल्लाह खान और प्रकाश जारवाल को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेज दिया था। मुख्यमंत्री के सलाहकार वीके जैन ने सरकारी गवाह बनते हुए कोर्ट में गवाही दी है कि मुख्य सचिव के साथ मारपीट उनके सामने हुई थी। झारखंड हाईकोर्ट ने चारा घोटाला मामले में सजा काट रहे आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को जमानत देने से इनकार कर दिया है। लालू प्रसाद ने देवघर कोषागार से अवैध निकासी मामले में झारखंड हाईकोर्ट में जमानत याचिका दायर की थी, जिसे कोर्ट ने कल खारिज कर दिया। चारा घोटाले के देवघर और चाईबासा कोषागार मामले में सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद को साढ़े तीन साल और पांच साल की सजा सुनाई है, जिसे हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। चारा घोटाले के पांच मामलों में से तीन पर सीबीआई कोर्ट फैसला सुना चुकी है, जबकि डोरंडा और दुमका कोषागार से जुड़े दो मामले अभी जारी हैं। फिल्मकारों को ऐसी फिल्मों का निर्माण करना चाहिए जिससे समाज में परिवर्तन आए और आपसी सामंजस्य को बढ़ावा मिले। फिल्मों के जरिए सांप्रदायिक सौहार्द, राष्ट्रीय एकता और देशभक्ति को भी बढ़ावा दिया जाना चाहिए। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने यह बात चेन्नई में कल आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान कही। इसका आयोजन मशहूर फिल्मकार नागिरेड्डी के सम्मान में किया गया था। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि नागिरेड्डी एक मशहूर प्रकाशक, सफल फिल्म निर्माता, परोपकारी और मानवतावादी थे। कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति ने फिल्मकारों को सामाजिक बुराइयों के खिलाफ आवाज उठाने और फिल्मों के जरिए बदलाव लाने से जुड़े प्रयास करने के लिए कहा। कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति ने नागी रेड्डी पर एक स्मारक स्टैंप जारी किया और एक पुस्तक का विमोचन भी किया।
Today, the present times of growing violence, intolerance and crime, filmmakers have a huge responsibility to make message-oriented films. Message-oriented films. No doubt films has to be entertaining as well, but violence and obscenity, vulgarity cannot be promoted disproportionately in the name of entertainment, especially when films have a major impact on the masses. Cinema also is to give social message against dowry, against ill treatment to women, against atrocities against children, against uh, doing uh, wrong things.
Bharat ने कल ओडिशा तट के पास से परमाणु क्षमता से लैस सतह से सतह पर मार करने वाली धनुष बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम इस मिसाइल की मारक क्षमता साढ़े तीन सौ किलोमीटर है। धनुष मिसाइल 500 किलोग्राम पेलोड साथ लेकर जाने के साथ ही जमीन और समुद्र में अपने लक्ष्यों को भेदने में सक्षम है। रक्षा बलों की सामरिक बल कमान ने इसके परीक्षण को अंजाम दिया। अग्नि, पृथ्वी और धनुष सहित पांच परमाणु क्षमता वाली मिसाइलों के ओडिशा तट से सफल परीक्षण को भारतीय सैन्य ताकत में इजाफे के रूप में देखा जा रहा है। भारतीय सेना में पहले ही शामिल की जा चुकी धनुष मिसाइल का पिछली बार सफल परीक्षण 9 अप्रैल 2015 को ओडिशा तट से किया गया था।
भारत तक आने वाली तापी पाइपलाइन के अफगानिस्तान खंड पर काम शुरू हो गया है। तुर्कमेनिस्तान से भारत तक की अरबों रुपए की इस पाइपलाइन के जरिए दक्षिण एशिया की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने में मदद मिलेगी। 1840 किलोमीटर लंबी इस पाइपलाइन के निर्माण का काम 2020 में पूरा होने और इसी साल इसके जरिए गैस आपूर्ति शुरू होने की संभावना है। इसके जरिए सालाना करीब 33 अरब क्यूबिक मीटर गैस की आपूर्ति की जाएगी। तुर्कमेनिस्तान में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा गैस का भंडार है। तुर्कमेनिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा पर आयोजित इस समारोह में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी, तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति गुरबेंगुली बेरदी मुखामेदोव, पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शाहिद खाकान अब्बासी और भारतीय विदेश राज्य मंत्री एमजे अकबर मौजूद थे। इस मौके पर एमजे अकबर ने परियोजना की सराहना करते हुए कहा कि यह हमारे लक्ष्यों का प्रतीक और चारों देशों के बीच सहयोग का नया अध्याय है। गुवाहाटी में चल रहे राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म समारोह का समापन हो जाएगा। चौथे दिन कल ज्यूरी के सभी सदस्यों ने सम्मेलन में दिखाई गए प्रतियोगिता फिल्मों के बारे में चर्चा की। उन्होंने कहा कि विज्ञान को फिल्मों में कहानी की तरह दिखाया जाना चाहिए, न कि किताबी ज्ञान की तरह। इससे फिल्म में दर्शकों की दिलचस्पी खत्म हो जाती है। ज्यूरी के सदस्यों ने कहा कि फिल्म निर्माताओं पर देश के मार्गदर्शन में भागीदारी निभाने की जिम्मेदारी है, इसलिए फिल्मों में सामाजिक संदेश और प्रभाव को शामिल किया जाना चाहिए। बात क्रिकेट की। भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच आज सीरीज का तीसरा और आखिरी निर्णायक टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। ये मैच केप टाउन में रात साढ़े नौ बजे से खेला जाएगा। तीन मैचों की सीरीज में दोनों टीमें एक एक से बराबरी पर हैं। दोनों ही टीमें इस मुकाबले को अपनी झोली में करके सीरीज जीतने के लिए बेकरार हैं। टीम इंडिया की कोशिश इस दौरे का अंत जीत के साथ करने की होगी। टीम इंडिया ने जोहानिसबर्ग में पहला टी ट्वेंटी मैच अट्ठाईस रन से जीता था। इसके बाद दक्षिण अफ्रीका ने सेंचुरियन में छह विकेट से जीतकर बराबरी की। टीम इंडिया आज के मैच में गेंदबाजी में बदलाव कर सकती है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र यानी भारत में राष्ट्रपति भवन देश की शक्ति और शान का प्रतीक है। इस महान विरासत का एक और मशहूर हिस्सा है मुगल गार्डन, जिसे देखने के लिए दूर दराज से लोग हर साल यहां पहुंचते हैं। इस बार भी मुगल गार्डन 6 फरवरी से आम जनता के लिए खुला हुआ है और दर्शक 9 मार्च तक यहां घूमने का लुत्फ उठा सकते हैं। अपनी खूबसूरती और फूलों की नायाब किस्मों के चलते मुगल गार्डन के फूल दर्शकों में उत्सुकता का विषय बने हुए हैं।
जब गार्डन हमारे दिमाग में या जहन में आता है तो कुछ चीज़ें ऑटोमेटिक आती है जिसमें खिले हुए फ्लावर आते हैं, एक फैला सा लॉन आता है, कुछ भरे से अच्छे से पेड़ आते हैं। पर जहाँ तक इसके नाम का सवाल है तो मुगल गार्डन एक पैटर्न है।
इसमें जैसे बहुत सारी वैरायटी हैं, जैसे जैसे बेलामी करके है एक वैरायटी है, ब्लैक ब्लैक लेडी है और डबल डिलाइट एक वैरायटी है, एफिल टावर है। ये इसका जो जो फूल जो होता है कुछ मतलब फ्रेगनेंस बढ़िया सी आती है, इसलिए फ्रेगरेंट कैटेगरी में इनको रखा गया है।
यहाँ जितने भी राष्ट्रपति भवन में पौधे हैं, यहाँ जहाँ मैं खड़ी हूँ, यहाँ आप खड़े होके देखिए, इंसान बिल्कुल डिवाइन से कनेक्ट होता है। बहुत बहुत ज़बरदस्त पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं।
और अब आखिर में हेडलाइंस। बच्चों के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए एनसीईआरटी स्कूल पाठ्यक्रम होगा आधा। Rajya Sabha TV के साथ विशेष बातचीत में मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा, संशोधित पाठ्यक्रम 2019 से होगा लागू। जनता के पैसे की लूट बर्दाश्त नहीं करेगी सरकार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वित्तीय अनियमितता करने वालों को दी सख्त कार्रवाई की चेतावनी। दिल्ली में ग्लोबल बिजनेस सम्मेलन में प्रधानमंत्री ने कहा, कुछ साल पहले तक कमजोर अर्थव्यवस्था वाला भारत आज दुनिया के आर्थिक विकास का बना इंजन। राज्यसभा के लिए 16 राज्यों से अट्ठावन नए सदस्यों का 23 मार्च को होगा चुनाव। ऊपरी सदन में उत्तर प्रदेश से चुने जाएँगे 10 सदस्य, महाराष्ट्र और बिहार से छह छह सदस्यों का होगा निर्वाचन। तुर्कमेनिस्तान से भारत आने वाली तापी पाइपलाइन के अफगानिस्तान खंड पर काम शुरू। 1840 किलोमीटर गैस पाइपलाइन के 2020 तक पूरा होने की उम्मीद। और भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीसरा और निर्णायक टी ट्वेंटी मैच आज केपटाउन में रात साढ़े नौ बजे से मुकाबला। टी ट्वेंटी में विराट कोहली 2000 रन बनाने से महज 20 रन दूर। दूसरे मैच में स्पिनर की नाकामी के मद्देनजर गेंदबाजी में बदलाव मुमकिन। और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आगे देखिए हमारा खास कार्यक्रम विशेष में आम आदमी की उड़ान। नमस्कार।